नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं निमेश सर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। क्लास 11th के स्टूडेंट्स की डिमांड को देखते हुए मैं आज इस वीडियो के माध्यम से क्लास 11th के इंग्लिश कोर के हॉर्नबिल बुक से चैप्टर 3 यानी discovering Tut the saga continues के top 20 exam related MCQ type questions करवाने वाला हूं, जिसको देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे दोस्तों। तो देर किस बात की, जल्दी से वीडियो को लाइक करें और सारे दोस्तों को भी शेयर कर दें। तो शुरू से अंत तक इस वीडियो में बने रहिए और जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर पहली बार आए हैं वो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों अपने वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, आज का पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया है, the author of the story discovering Tut the saga continues is dash. ठीक है, ये जो स्टोरी है दोस्तों discovering Tut the saga continues, इसके ऑथर यानी इनके लेखक कौन है ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, जितने भी चैप्टर्स है, जितने भी पोएम्स है, आप लोग चैप्टर्स के लेखक को करके जाइएगा और पोएम्स के पोएट का नाम को याद करके जाइएगा, आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला दोस्तों। ठीक है, इसको याद कीजिएगा। ठीक है, तो ये जो स्टोरी है discovering Tut the saga continues, इसके ऑथर का नाम, इनके लेखक का नाम क्या है दोस्तों? Option 1 is the correct answer, A R Williams, याद कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 देख सकते हैं क्या पूछा गया है, व्हेन डिड टूट डाई। ठीक है, यानी टूट की मृत्यु कब हुई थी ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, क्या हो जाएगा, when he was a teenager. क्या हो जाएगा, when he was a teenager, जब वो किशोर अवस्था में था यानी टीनेजर एज में था। टीनेजर किसे कहते हैं दोस्तों, जैसे 13, 14, 15, 16, 17, 18 और 19, यानी जिसके लास्ट में टीन लगा रहता है उसे टीनेजर कहते हैं। यानी टूट की जो है मृत्यु हुआ था वो टीनेजर एज में हुआ था, यानी 13 से 19 के बीच में उनका मृत्यु हुआ था। तो ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, he was a teenager, when he was a teenager. ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 3 की ओर। क्या पूछा गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैक की तरफ से 2019 में पूछा भी गया है। ठीक है, dash was the last heir of a powerful Egyptian dynasty. ठीक है, यानी एक शक्तिशाली डैश एक शक्तिशाली मिस्र राजवंश का अंतिम वारिस था। ठीक है, यानी मिस्र यानी इजिप्शियन का अंतिम वारिस कौन था दोस्तों, इस साम्राज्य का, इस राजवंश का सबसे शक्तिशाली यानी अंतिम वारिस कौन था, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, किंग टूट। क्या हो जाएगा दोस्तों, king Tut is the correct answer, इस वंश के अंतिम राजा थे। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 की ओर। क्वेश्चन नंबर 4 देख सकते हैं क्या पूछा गया, हु वाज, क्या लिखा गया है, हु वाज तूतन खामुन। ठीक है, तूतन खामुन कौन था ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो तूतन खामुन कौन था दोस्तों, याद रखिएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, क्या हो जाएगा, एन इजिप्शियन किंग। ठीक है, एन इजिप्शियन किंग, याद रखिएगा, मिस्र का एक राजा था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 की ओर। क्वेश्चन नंबर 5 में क्या पूछा गया है, हाउ डिड टूट डाई। ठीक है, यानी टूट की मौत कैसे हुई ये इसके बारे में कोई नहीं जानता दोस्तों, कोई इतिहासकार नहीं बता सकता है क्योंकि एक रहस्यमय है। ठीक है, यह एक रहस्य है, यानी ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, it is a mystery. Mystery में दोस्तों रहस्य है। ठीक है, इनके बारे में कोई भी नहीं पता लगा सकता है या लगाया है कि इनकी मृत्यु कैसे हुई है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 6 की ओर। क्वेश्चन नंबर 6 में क्या पूछा गया है, कि हु इज ओसिरिस। ओसिरिस कौन है दोस्तों? तो ओसिरिस एक गॉड का नाम, याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हु इज ओसिरिस। ओसिरिस कौन है दोस्तों? एक गॉड का नाम है। गॉड का नाम क्या है दोस्तों? याद रखिएगा option B, god of after life. याद रखिएगा इजिप्ट के जो लोग हैं दोस्तों वो सोचते हैं कि मृत्यु के बाद भी जीवन है, ठीक है, यानी आफ्टर लाइफ भी जीवन है। तो याद रखिएगा आफ्टर लाइफ वाला जो गॉड है उनका नाम है क्या? ओसिरिस। याद रखिएगा god of after life is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या पूछा गया? हु डिस्कवर्ड टुट्स टोम। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैक की तरफ से यह पूछा गया 2019 में, ठीक है। टूट के मकबरे की खोज किसने की थी? ठीक है, टूट के मकबरे की खोज किसने की थी? हु डिस्कवर्ड टुट्स टोम। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? हावर्ड कार्टर। क्या हो जाएगा? Howard Carter is the correct answer. Option जो डी है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर एट की ओर। क्वेश्चन नंबर एट में क्या पूछा गया? ये क्वेश्चन सेम टू सेम वही क्वेश्चन है जो 2019 में पूछा गया था, यही क्वेश्चन पूछा गया 2020 में, थोड़ा सा चेंज करके। क्या पूछा गया कि who discovered King Tut's tomb in 1922, ठीक है, यानी 1922 में किंग टुट के मकबरे की खोज किसने की थी? ये जैक की तरफ से 2000 किसमें 20 में पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका भी करेक्ट आंसर वही होगा, Howard Carter is the correct answer. Option A is the correct answer. याद रखिएगा इसमें एक क्वेश्चन और छिपा हुआ है कि टूट का जो टॉम था यानी टूट का जो मकबरा था वो खोजा कब गया था? 1922 में। किनके द्वारा खोजा गया था? हावर्ड कार्टर के द्वारा। इसको भी याद कर लीजिएगा, ठीक है। चैप्टर वन का वीडियो बना दिया गया है, चैप्टर टू का वीडियो बना दिया गया है, आज ये जो वीडियो बता रहा हूं चैप्टर थ्री, ठीक है। प्लेलिस्ट बना दिया जाएगा, एक से एक बैक टू बैक वीडियोस आएंगे, ठीक है। कितने बच्चे चाहते हैं कि बैक टू बैक वीडियोस आए इंग्लिश कोर के, कमेंट में जरूर बताइएगा। आप लोग कमेंट को देखकर चैप्टर फोर आज ही अपलोड कर दूंगा, ठीक है। जितने ज्यादा कमेंट्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। और एक बात याद रखिए दोस्तों, इनकी जो मृत्यु के 3300 इयर्स बाद इस मकबरे की खोज हुई थी, याद रखिएगा, आफ्टर 3300 इयर्स के बाद, ठीक है, इस मकबरे की खोज हुई थी। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नाइन में क्या पूछा गया? ये जो हावर्ड कार्टर है, ठीक है, Howard Carter was a dash archaeologist, ठीक है। हावर्ड कार्टर एक डैश पुरातत्ववेत्ता थे। पुरातत्ववेत्ता किसको बोलते हैं दोस्तों? जो पुराना चीजों को खोदकर खोजकर निकालते हैं, ठीक है। तो ये एक आर्कियोलॉजिस्ट थे, तो कहां के आर्कियोलॉजिस्ट थे ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट थे। कौन? Howard Carter was a British archaeologist, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या पूछा गया दोस्तों, देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में पूछा गया है कि what was the most striking feature of Tut's mummy. ये जो क्वेश्चन दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी जैक की तरफ से 2019 में पूछा गया है कि टूट की मम्मी, मम्मी समझते हैं ना दोस्तों, जब किसी इजिप्ट में जो होता है दोस्तों, वो जब कोई डेट करते थे उसको व्हाइट कलर के फीते से बांध दिया जाता था, ठीक है, पट्टी लगाया जाता था, उसको मम्मी बोला जाता था, ठीक है। तो टूट की मम्मी की सबसे खास बात क्या थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, टूट्स गिल्डेड फेस, यानी टूट का सोने का पानी चढ़ा चेहरा, याद रखिएगा option A is the correct answer. क्या Tut change his name from टूटन खतेन से, यानी टूटन खतेन टू डैश, यानी अपना नाम जो टूट है वो पहले उनका नाम था तूतन खतेन, याद रखिएगा, ठीक है। और तूतन खतेन से अपना क्या नाम चेंज किया दोस्तों, ये आपसे पूछा गया है, तो याद रखिएगा अपना नाम चेंज करके वो रखा क्या, option number A is the correct answer, Tutankhamun, ठीक है। यानी तूतन खतेन से अपना नाम चेंज किया तूतन खामुन, याद रखिएगा, ठीक है। देखिए लास्ट में यहां पर आपको दिखाई दे रहा है तूतन खातेन में एटन, ए टी ई एन, ये भी एक गॉड का नाम है। और यहां पर जो खामुन किया दोस्तों तूतन खामुन, वहां पर देखिए ए एम यू एन, ये भी एक गॉड का नाम है, ठीक है। यानी इस नाम को चेंज करके ये नाम किया गया, याद रखिएगा ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। Amun, A M U N, Amun जो है दोस्तों वो गॉड ऑफ सन है, गॉड ऑफ एयर है, ठीक है। और यहां पर जो आप एटन देख रहे हैं, एटन को बोला जाता है डिस्क ऑफ द सन, याद रखिएगा दोनों गॉड का नाम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। क्वेश्चन ट्वेल्व देख सकते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया है कि for how many years did Tutankhamun rule Egypt, याद रखिएगा तुतन खामुन जो है इजिप्ट यानी मिस्र पर कितने वर्षों तक शासन किया। तो याद रखिए दोस्तों यहां पर जो 11 है वो 11 इयर्स में किंग बना था, याद रखिएगा। और एक चीज मैंने बताया था दोस्तों, वो टीनेजर एज में ही मर गया था, याद है ना, क्या बताए थे, when he was a teenager, याद रखिएगा जब वो टीनेजर में थे यानी टीन एज यानी 19, हो सकता है यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, 11 इयर्स में जो बना है वो किंग, तो शासन किया होगा शायद 19 इयर्स तक, ठीक है। यानी गैप होगा कितना, वो शासन किया होगा 9 वर्ष तक, कितना दोस्तों, 9 वर्ष तक। याद रखिएगा ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, 9 इयर्स तक वो रूल किया था, शासन किया था, ठीक है। और 11 इयर्स में वो किंग बना था, याद रखिएगा, यानी उनकी मौत स्वाभाविक रूप से 18 या 19 इयर्स में हुई होगी, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 13 की ओर। क्वेश्चन 13 में क्या पूछा गया देख सकते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया कि who said the mummy is very bad condition because of what Carter did in the 1920s, यानी किसने कहा था कि 1920 के दशक में कार्टर ने जो किया उसके कारण मम्मी बहुत बुरी स्थिति में है। याद रखिए दोस्तों हावर्ड कार्टर ने 20 जो 1920 के दशक में जो काम किया था, याद है ना कब खोजा गया था, आपको पता है ना 1922 में खोजा गया था शायद। तो उस टाइम जो निकाला गया था मकबरे से तो शायद बहुत बुरी तरह उसका कंडीशन हो गया था, ठीक है। निकालते टाइम हो सकता है कुदाल चला दिया होगा, बहुत कुछ चला दिया गया होगा, तो मम्मी शायद टूट टूट गया होगा। तो याद रखिए बुरा बैड कंडीशन में था। ये लाइन जो है किसने कहा था, ये कहा था ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, Zahi Hawass is the correct answer, ठीक है। ये लाइन किसने कहा था, जही हवास ने कहा था। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। क्वेश्चन नंबर 14 में आप देख सकते हैं क्या लिखा गया है, Zahi Hawass was the secretary general of Egypt dash, ठीक है, यानी जही हवास इजिप्ट के यानी मिस्र के डैश के महासचिव थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो कहां के महासचिव थे दोस्तों, तो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है कहां, ऑप्शन जो है option A is the correct answer, supreme council of antiquities, ठीक है, यहाँ के यानी पुरावशेषों के सर्वोच्च परिषद के वो सेक्रेटरी थे, याद रखिए सेक्रेटरी जनरल थे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। क्या पूछा गया है कि when was Tut's body Tut's body taken for CT scan in the twenty first century, क्या पूछा गया when was Tut's body taken for CT scan in the twenty first century, याद रखिएगा 21वीं सदी में टूट के शरीर को सीटी स्कैन के लिए कब ले जाया गया, देख सकते हैं इनका सीटी स्कैन हुआ था, ठीक है। ये पहला मम्मी था जिसका सीटी स्कैन हुआ था, याद रखिएगा, ये फर्स्ट मम्मी था जिसका सीटी स्कैन हुआ था, यानी मरने के बाद, ठीक है। जिंदा में सीटी स्कैन होता ना आजकल, ये मरने के बाद हुआ था, ये पहला मम्मी था, याद रखिएगा, ठीक है। मम्मी मीन्स मां मत समझिएगा, मम्मी आप लोग याद रखिएगा, बहुत सारे इंग्लिश मूवी में, हॉरर मूवीज में दिखाया गया है द मम्मी, ठीक है, याद रखिएगा, उसमें भूत वूत वगैरह लगता है, ठीक है, सीन, तो याद रखिएगा। When was Tut's body taken for CT scan in the twenty first century, तो याद रखिएगा जनवरी 5 2005, याद रखिएगा, यहां भी 5 है, यहां भी 5 है, यानी जनवरी के 5 तारीख को 2005 साल में इसका सीटी स्कैन हुआ। किसका? टूट का जो टोम है दोस्तों, टूट का जो बॉडी है उसका सीटी स्कैन हुआ था, याद रखिए कब? 5 जनवरी को हुआ था 2005 में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। क्वेश्चन नंबर 16 में क्या पूछा गया था कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि what does CT scan stand for. CT scan का फुल फॉर्म क्या है, सीटी स्कैन का मतलब क्या होता है, ये आपसे पूछा गया, ठीक है। यानी ये भी एक जीके का क्वेश्चन दोस्तों, नॉलेज वाला चीज है। चलिए जानकारी ले लेते हैं कि सीटी स्कैन का फुल फॉर्म क्या होता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों कंप्यूटेड टोमोग्राफी स्कैन, ऑप्शन जो आपको बी दिखाई दे रहा है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, computed tomography scan, C for computed, T for tomography और एस फॉर स्कैन। तो सीटी स्कैन का फुल फॉर्म आपको पता चल गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 17 की ओर। क्वेश्चन 17 में क्या पूछा गया, what is a king called in Egypt. Egypt यानी मिस्र में राजा को क्या कहा जाता था? महाराजा। महाराजा तो इंडिया में कहा जाता दोस्तों, वहां कहा जाता था क्या? याद रखिए दोस्तों, फेरो कहा जाता था, याद रखिएगा। ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, याद रखिएगा, इजिप्ट में राजा को किस नाम से जाना जाता था? फेरो के नाम से, ये याद करके जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। Which gods were worshipped in Egypt. थोड़ा देर पहले ही मैंने बताया था दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर कि which gods were worshipped in Egypt, मिस्र में किन देवताओं यानी इजिप्ट में किन देवताओं की पूजा की जाती है? तो याद रखिए दोस्तों दो, एक अमुन जो याद रखिएगा, पहला जो है अमुन और दूसरा जो है एटेन, यानी दोनों का दोनों करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अमुन जो है दोस्तों सन यानी सूर्य और एयर यानी वायु के देवता है, और जो आपको एटन दिखाई दे रहा है वह सूर्य की डिस्क, याद रखिएगा। ये दोनों को दोनों गॉड है दोस्तों, याद रखिएगा, एमुन और एटन दोनों इज द दोनों करेक्ट आंसर है। ऑप्शन जो है सी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, बोथ ए एंड बी दोनों। इसलिए ना याद रखिएगा टूट का जो नाम था वो लास्ट में आपको एमुन भी देखने को मिला और एटन भी देखने को मिला। पहले एटन था, बाद में चेंज करके एमुन लगाया था ना। तो आगे बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 19 क्या है। क्वेश्चन नंबर 19 में आप लोग देख सकते हैं पूछा क्या गया है कि what was found with Tutankhamun's body. देख सकते हैं ना यहां पर टूटन खामुन लिखा हुआ, आमुन मैंने मैंने बताया था गॉड का नाम है, लास्ट में एटन भी जोड़ा गया था, लास्ट में एमुन, ठीक है। टूट का नाम में देख सकते हैं गॉड का नाम भी जुड़ा हुआ है, ठीक है। यानी यहां पर क्वेश्चन पूछा गया है तुतनखामुन के शव यानी डेड बॉडी में के साथ क्या क्या मिला, तो उसका बॉडी के साथ क्या क्या मिला था दोस्तों, यहां पर जो ऑप्शन डी आपको दिखाई दे रहा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या क्या आंसर देख सकते हैं, गोल्ड मिला था यानी सोना मिला था, वेल्थ यानी धन मिला था, ब्रॉन्ज रेजर मिला था, ठीक है, ब्रॉन्ज किसको बोलते हैं, कांसा, ठीक है, और गेम्स का चीज भी मिला था, क्लोथ्स मिला था, कपड़ा मिला था, और क्या मिला था, केसेस ऑफ फूड यानी भोजन जो रखते हैं ना दोस्तों डब्बा सब, वो सब भी मिला था, एंड वाइन, वाइन मीन्स तो आप सभी को पता है शराब होता है, ये सब भी दफनाया गया था। क्यों दफनाया गया था? क्योंकि इजिप्ट के जो लोग हैं वो मानते हैं कि मरने के बाद भी लाइफ होता है और उनका ये सारे चीजें काम आएंगे, इसलिए ये सारे चीज दफनाया उनके साथ जाता था, ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा। चलिए आज का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 20 क्या पूछा गया आप लोग देख सकते हैं, what fact what facts were revealed when the mummy was x-rayed in 1968। चलिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर आप एक डेट याद कर लीजिएगा, 1968 में उनका एक्सरे किया गया था, ठीक है, यहां पर लिखा गया ना 1968 में उनका क्या हुआ था, एक्सरे हुआ होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा जब एक्सरे किया जा रहा था 1968 में मम्मी का जब एक्सरे किया गया तो कौन से तथ्य सामने आए? तो जब उसका बॉडी का एक्सरे किया गया था दोस्तों, तो दो चीज याद रखिएगा, उसकी छाती की हड्डी और सामने की पसलियां गायब थी, याद रखिएगा। ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, his breast bone and front ribs were missing, ठीक है, क्योंकि हावर्ड कार्टर जब निकाल रहे थे दोस्तों तो मैंने बताया था ना कुदाल वगैरह वगैरह चला दिया होगा जिससे उसका हड्डियां वगैरह खिसक गया और जो बाकी बॉडी था वो निकला था, ठीक है। तो क्या क्या गायब हो गया था याद रखिएगा, हिज ब्रेस्ट बोन गायब हो गया था और फ्रंट रिब्स जो है वो मिसिंग हो गया था, ये दोनों गायब हो गया था, ठीक है। ये था दोस्तों आज का टॉप 20 इंपॉर्टेंट MCQ क्वेश्चंस। आप लोगों को इन 20 क्वेश्चंस में कितना आता था ईमानदारी से बताइएगा, ठीक है। अगर 10 आता था 10 लिखिएगा, कोई बात नहीं है। मेरे वीडियोस को देखने के बाद आपके 20 के 20 याद हुआ कि नहीं वो जरूर बताइएगा, ठीक है, क्योंकि आप लोग एग्जाम में एकदम तबाही मचा के आना, फोड़ के आना, ठीक है। और क्या क्या वीडियोस चाहते हैं, चैप्टर 4 का वीडियोस कितने बच्चे चाहते हैं कमेंट में जरूर बताइएगा। और चैप्टर 1 और चैप्टर 2 का भी वीडियोस अपलोड किया गया है, जो हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं ज्वाइन किए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि लेटेस्ट अपडेट्स वही मिलते हैं। और जो भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आप डायरेक्ट डेली डेली जितना भी वीडियोस है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस है रातों रात अपलोड किए जाएंगे, टेंशन मत लीजिएगा, चैनल पर विजिट करते रहिएगा, ठीक है। तब तक मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियोस में, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।